अभी राजभर जी, अरविंद केजरीवाल जी की गिरफ्तारी हुई, विपक्ष के तमाम लोग यही आरोप लगा रहे हैं कि जो जो विपक्ष के बड़े नेता उन्हें जेल की सलाखों के पीछे डाल रहे हैं मोदी जी, क्योंकि वो डरे हुए हैं, और खासतौर पर अरविंद केजरीवाल जी से। राहुल गांधी ने तो एक पोस्ट पर लिख दिया कि डरा हुआ तानाशाह एक मरा हुआ लोकतंत्र बनाना चाहता है।
देखिए, ईडी आपके घर क्यों नहीं आती? यहाँ इतने लोग हैं, इनके किसी के घर ईडी क्यों नहीं जाती? ईडी उन्हीं के यहाँ जा रही है जो गड़बड़ किए हैं भाई। पैसे बरामद हो रहे हैं, गिनते गिनते मशीन गर्म हो जा रही है। <laughs> वही ना ईडी जा रही है। और राहुल जी की बात आपने कहा, देश और प्रदेश में डबल इंजन की सरकार कांग्रेस की थी। कभी पिछड़ों के विषय में सोचा, कभी दलितों के विषय में सोचा, कभी मुसलमानों के विषय में सोचा? आज जो वो बोलते हैं, हम भी सुनते हैं कि ये पिछड़े की हिस्सेदारी नहीं, कौन जिम्मेदार है? भारतीय जनता पार्टी की सरकार तो 10 साल से है, पोस्टिंग किसने किया? कांग्रेस पार्टी की सरकार में पोस्टिंग हुई, क्यों नहीं? उस समय नाई, गोंड, पाल, प्रजापति, बिंद, केवट, मल्ला, राजभर, चौहान, आरा, बंसी, बंजारा, बहलिया, खंगार, जोल्हा, दुनिया, अंसारी, साईं, दर्जी, फकीर, शेख, सैयद, पठान को क्यों नहीं किया आपने? आज किस मुंह से आप बोलते हो? सत्ता रही ऊपर से नीचे तक, आपने नहीं किया। आज खाली गुमराह करने की बात लोग कर रहे हो। ये लोग झूठ बोलने के माहिर हैं। सपा, बसपा, कांग्रेस, ये झूठ बोलने के इतने माहिर हैं।
उसी झूठ में आप भी बीच में फंस जाते हैं क्या?
हाँ नहीं, देखिए कभी कभी होता क्या है, नहीं कीचड़ साफ करने के लिए कीचड़ में हिलना पड़ता है।
साथ चले जाते हैं। अच्छा, सफाई करने के लिए आप कहते हैं उनके साथ?
हाँ हाँ, आप देखिए क्या हो गया। आप बताइए हमारे निकलने के बाद क्या हाल है सपा का।
हाँ।
आप देखिएगा, मैं गया, मैं गया सैंतालीस से 125 हुआ ना, झूठ तो नहीं ना बोल रहा हूं।
हाँ। हम्म।
सैंतालीस से 125 गए, हट गया हूं, खाता न खुली, ये बता देते ही, खाता नहीं खुलेगा, घमंड मत रखें।
Zero, Samajwadi पार्टी है।
zero. Samajwadi party, Congress, Baspa सब जीरो। कहां जीती हैं? अरे 14 हारे, 17 हारे, 19 हारे, 22 हारे, चौबीसों हारेंगे।
हम्म। लेकिन मेरा लेकिन मेरा एजेंसी वाला सवाल रह गया था संजय जी, क्या एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रही है सरकार विपक्ष की आवाज को दबाने के लिए?
इतिहास है हार का।
ये आरोप लगाना गलत है। लोकतंत्र में विधायिका है, कार्यपालिका है, न्यायपालिका।
नहीं, मैं सवाल इसलिए सर पूछ रहा हूं कि कल को कहीं आप भी इनसे अलग हो गए तो कहीं ये डर आपको भी ना सताने लगे।
नहीं नहीं, ऐसा मत, हम कहते मैं गलत रहूंगा तो उस एजेंसी के उसमें आऊंगा।
हाँ।
जब मोदी जी ने वादा किया था, योगी जी ने, कि हम भ्रष्टाचारियों को सजा दिलाएंगे, हम अपराध मुक्त करेंगे, हम भय मुक्त देंगे, अपराधी जेल के सलाखों में जाएंगे, तो विधायिका का काम है कानून बनाना। तो नया कोई कानून तो नहीं बनाया मोदी जी ने कि उस कानून के तहत जो गिरफ्तार किया हो ईडी ने। कानून तो देश के संविधान के मुताबिक पहले से बना स्वतंत्र एजेंसी है। हमारी सरकार, हमारी सरकार विधायिका के, विधायिका कार्यपालिका को कह दिया कि न्यायपालिका का सहायता करो। न्यायपालिका का सहायता ये पहले नहीं करते थे, इसलिए राम मंदिर नहीं बन रहा था। न्यायपालिका की सहायता नहीं कर रहे थे, इसलिए तमाम अपराधी घूम रहे थे। हमारी सरकार ने न्यायपालिका का सहायता किया, समय पर कागज दिया, तो वही न्यायपालिका आज आदेश कर रही है, ऐसे लोग जेल के सलाखों में जा रहे हैं। तो न्यायपालिका अपना काम कर रही है, ये आरोप लगाना गलत
नहीं ठीक है, लेकिन अभी akhilesh yadav जब यहाँ इस मंच पर आए थे om prakash जी, तो वो ये कह के गए कि दरअसल बीजेपी का बैंड बज चुका है, उन्हीं के शब्द बता रहा हूं जो वहां कह के गए, इसीलिए केजरीवाल जी को गिरफ्तार किया जा रहा है। ये सब चीजें जो चल रही हैं ध्यान हटाने के लिए इलेक्टोरल बॉन्ड वाले पर वो कह रहे थे।
अच्छा ये बताइए, माननीय Mulayam Singh Yadav जी हम लोगों के बीच में नहीं हैं, माननीय शिवपाल जी, दोनों नेताओं के मेहनत संघर्ष के बल पर माननीय akhilesh yadav जी सीएम बने। पांच साल इतना मेहनत किया उन्होंने, एमपी हो गए, फिर इतना मेहनत किया कि एमएलए हो गए हैं। आप बताइए अब क्या करेंगे? इतिहास है, आप देख लीजिएगा, भरम में लोग ना जिए। जनता चुनाव लड़ रही है इस बार उत्तर प्रदेश और देश में जनता चुनाव लड़ रही है। गांव में हम घूम रहे हैं, हम इस लखनऊ थोड़ी कम रहते हैं, गौवा में हल्ला बा, जो राम को लाए हैं हम उनको ले आएंगे। अब चला आधी आबादी तो एकदम मन बना चुका लो, आधी आबादी जो महिलाओं की है। और उसके बाद निषाद राज बैठे हैं, सुहेल देव जी बैठे हैं, और जी बाकी हैं।
मतलब सोशल इंजीनियरिंग में इस बार बीजेपी ने बाजी मार ली है।
है। बीजेपी का जो मोदी की गारंटी है, योगी जो कहे वो करके दिखाए।
हाँ।
ये जनता को कार्य चाहिए, जनता को सुरक्षा चाहिए, सम्मान चाहिए, समृद्धि चाहिए। लोकतंत्र में आज ये राष्ट्र का चुनाव है। अगर भारत को फिर से विश्व गुरु के रूप में पहुंचा रहे हैं, दुनिया में जी ट्वेंटी का नेतृत्व करा रहे हैं, तो ये तभी है जब जनता मतलब मोदी के साथ है। आज के दिन में हम अर्थव्यवस्था को दसवें से पांचवें नंबर पर लाए, मोदी जी ने कहा तीसरे पर ले जाएंगे, तो ये जनता के लिए आवश्यक है देश के विकास के लिए। अगर जन कल्याणकारी नीतियाँ, यही इनकी सरकारें कहती थी कि हम सौ रुपया भेजते हैं, पचासी बीच में खा जाते हैं, पंद्रह पहुँचता है, तो आज मोदी जी सीधे अगर हमारे यहाँ चाहे कोई भी लाभार्थी हो, सीधे उनके खाते में जा रहा है, तो जिसको मिल रहा है सेवा मोदी के तरफ से सुरक्षा और समृद्धि, तो ये किसके पास जाएगा वोट डालने? आज के दिन में यह गलत कहना कि डर के मारे ये सब हो रहा है, लेकिन आज के दिन में इन लोगों को बता दिया जाए, जो विपक्ष की सरकारें हैं, कि इन लोगों ने इनको बहुत लंबा अवसर मिला था साधने के लिए। आखिर ये राजभर अलग हो गए, निषाद अलग हो गए, आज के दिन में दलित अलग हो गया, तब इनकी कांग्रेस की सरकार क्यों नहीं बन रही है? आज हम सब लोग अलग होते जा रहे हैं।
ABP NEWS आपको रखे आगे।